आज हम डिसकस करेंगे स्टैटिक जीके में इंडियन स्टेट्स में तमिल नाडू क्योंकि यह आज कल बहुत ही जादा न्यूज में है तो इसके बारे में देखेंगे और इसके कोशन एससी में और बैंक में जरूर आएगा तो प्लीज इस वीडियो को ध्यान से देखें और शेयर करें सब्सक्राइब करें चलिए शुरू करते हैं तो पहले इसकी जियोग्राफिकल पोजीशन देख लेते हैं तो जो इंडिया का साउथ वाला पार्ट है जहां पर आपका वेंगॉल और इं प्रजनिती कुतल-पुतल मसता रहा तो इसी के बारे में आज हम बाद में डिसकस करेंगे पहले हम तमिल नाडू की फिजिकल और उसका जिग्राफिकल और एकॉनमिकल कंडिशन्स में हम आज बात करेंगे इसको देखेंगे तो देखते हैं आगे कैपिटल की बात कर लिए तो जो हमारी तमिल नाडू की कैपिटल है वह चेंहीं है इसका तमिल नाडू का जो एरिया है वह reduces च्राबन किलों मीटर का इसके नेपेरंग स्टेट की अगर बात करें तो नेपरिंग इंस्टेट फिर से एक की तरफ इस तरफ हमारा बे ओफ बेंगॉल है नीचे की तरफ हमारा इंडियन ओशन है और साइड में हमारा जो स्रिलंका के साथ जो खाड़ी लगती है इसको हम बोलते हैं मनार की खाड़ी अगर आपने पड़ा हो ठीक है तो और पुडुचेरी यूनियन टेरेटरी है छोट में है और इसके इस्ट साइड में हमारा बे ओ बेंगॉल है और स्रिलंका है इंटरनेशनल और आगे देख लेते हैं कि यहां की पॉपलेशन जो है 2011 के अनुसार यहां की जो पॉपलेशन है वो है साथ करोड़ 21,47,030 और जिसमें से मेल जो है वो करीब 3 करोड़ 61,37,975 और फीमेल जो है हमारे वो 36,360 ठीक है अगर सेक्स रिशो की बात करोगे तो यहां का सेक्स रिशो काफी हल्दी है पर थाउजन प्यूपल में से 996 यानि 996 में महिला है ठीक है लिट्रेसी रेट यहां का काफी अच्छा है 80% का लिट्रेसी रेट है और यहां पर जो मेल का ट्रेसी रेट जो है या फिर सिख्छा की बात करें तो वो 74 परसेंट अलग वह आगे की बात कर लेते हैं कि एक्षुली में तमिलाडू फॉर्म कब हुआ था तो जब हमारा देश आ जाद हुआ था 15 अगस्त उनिस सो से तालिस को तो यह जो तमिलाडू का पहले नाम था आंद्र प्रदेश का पार्ट हुआ करता था आंद्र प्रदेश से फिर 1956 में यह अलग हो गया और लेकिन उस समय उसका नाम फिर भी मदराज था लेकिन फाइनली 14 जनवर यह 1979 को इसका रिनेम कर दिया गया ऐसा तमिलनाडू ठीक है लेजिसलेटिव बॉडी की बात करें च सेमेदानिक देश है यह constitutional country है तो यहां पर चनाव basic label से start होते हैं तो यहां पर बिधान सवा की seat की बात करें State Assembly की बात करें 24 seat हैं ठीक है लोक सवा की बात करें लोक सवा में यह अपर 39 है और राज्य सवा में यहां पर 18 seat है ठीक है यहां पर जो मेन लेंगवेज है वो तमिल है मदरास के नाम से ठीक है कि अगली बात करते हैं रिवर्स की बात करते हैं अगर आप करेंटली अगर न्यूस पेपर पड़ते हैं तो यहां पर एक रिवर के बीच में दो स्टेट में काफी जगडा चल रहा है आपका करनाटिका और तमिलाडो की बीच में कावेरी का विव र्यूटरी भी है ठीक है है तो रिवार्ष में अर्टमे कावेरी इसके सारी रिवर्र ईसे च्र आ रहे है और आपकीमड़र पाके बहुत ज़्याद है अग्या ओके और अँछन परिया की बात कर लेते हैं कि मांटेन ईरिया कौन कौन से हैं देखते हैं जिग्राफिकल आप मैप देखेंगे तो यहां पे सबसे ज़्यादा जो आप बिल्कुल इसके बैस्ट में देख रहोगे तो नील गिरी की पहाड़ीं हमको दिखाई देंगी यहां पर यह नील गिरी की पहाड़िया है ठीक है और इसमें जो एक एलिफेंट हिल है अन्ना मला के उपर कि अन्नमलाई एक बार अन्नमलाई का मतलब क्या होता है दूसरा अन्नमलाई एक्षुली कहां पर है ठीक है तो इसके बारे में आपको याद रखना है बात कर लेते हैं डिस्टिक यानि पॉलिटिकल मैप की इसके तो पॉलिटिकल मैप के एकॉर्डिंग जो तमिलनाडू है उसमें 32 हमारी डिस्टिक्स है ठीक है 32 डिस्टिक हो जाएंगी हमारी तहसील यहां पर 216 है ठीक है ग्राम पंचाइद यहां पर 12632 हैं बिलेजिस जो है यानि गाओं यहां पर 16278 है जो अर्वन टाउन है यहां पर ठीक है वो 822 है और यह यहां पर अगर में टाउन की बात करो तो वैसे तो तमिलनाडू घूमने का बहुत अच्छा प्रदेश है यानि टूरिजम यहां का काफी हेल्दी है क्योंकि यहां पर बहुत सारे मंदिर हैं गुफाएं यहां पर ठीक है और हनीमून प्लेसे से ऊटी जो है यहां का बहु बिसीकली जो तमिलनाडू है वो डिपेंड करता है उसके अग्रिकल्चर पर यहां पर बहुत सारी केती होती कॉमर्शिल क्रॉप भी और यहां पर क्या बोलते हैं प्लांटेशन जो आपकी खाने की फसले होती है वो भी यहां पर काफी सारी होती है तो इसको इसके बारे मे बहुत ज़्यादा होता है यानि अच्छा खासा बनता है यहां से निकलता है हमारा limestone यानि चूना यहां से बहुत ज़्यादा निकलेगा manganecide यानि iron का हो रहे तो iron मतलब यहां पर अच्छा खासा मिलेगा आपको ठीक है इंडस्टी की आप बात करोगे तो यहां पर motor इंडस्टी काफी है जैसे फोड है हंड़ा है हिंदुस्तान motors है ठीक है textile industries भी है cotton textile industries भी यहां पर बहुत ज़्यादा है chemical fertilizer भी यहां पर काफी बनाया जाते है क्योंकि एक्शुली यह जो एरिया है वह कॉस्टल एरिया है तो यहां पर cbh problem बहुत कम होती है इसलिए यहां पर chemical industries भी काफी अच्छी मात्रा में chemical पल पेपर cotton ठीक है दूसरा यह तो ठीक है बात समझ में आई यहां पर railway के coaches भी बनाया जाते हैं army के tank भी बनाया जाते हैं cement industry भी यहीं पर है और यहां का खुद का एक टॉलीवूड अपना cinema भी है ठीक है तो agriculture में देख लेते हैं यहां पर जो commercial crop होती है वो हमारी sugar cane cotton यह हमारी क्या है agriculture crop है ठीक है और sunflower coconut काजू चिलीज ओके और plantation crop में अगर बात करोगे तो यहां पर आपके चाय काफी इलाइची रबर यह काफी मात्रा में होता है ठीक है यहां पर चंदन की लगडिया भी मिलती है तो इस बारे में याद रखें कि यहां पर चंदन की लगडियां भी मिलती है ओके आगे देखते ट्रांसपोर्ट की अगर बात करों तो पूरे जो आंधर प्रदेस में छोटे- बड़े रोड मिला के जो टूटल लैंध है वह 62,017 km की है लेकिन यहां पर जो नेशनल हाइवेच की लेंद है वह 5600 6 km की है ठीक है और रेलबे जो है रेलबे की जो लेंद है वो करीब 366 km यहाँ पर रेलबे है एरपॉर्ड जो है यहां का बहुत ही इंपर्डेंट एरपोर्ड है चे नहीं चेन्ही में जो एरपोर्ट है मीनाम मकम एरपोर्ट यह काफी नाम इसका पूछा जाता है कि चेन्ही में जो एरपोर्ट है चेन्ही में जो स्टेडियम है इनके नाम जरूर पूछे जाते हैं एक्जाम में ठीक है तो चेन्ही का जो एरपोर्ट है मीनाम मकम एरपोर्ट इसके तो जहां से आपके पंदरगायाम जहांसे आपके जहाज यानि शिप जो है पानी के वो ट्रेवल करते हैं जाते एक देश से दुस्रेशे टीश्वाइन तो जो हमारा तमिल लाड़ु टूरriver लादा के मामले में काफी हेल्दी यहां पर बहुत सारी प्लेसेस ऐसी हैं जो घूमने लाइक हैं जैसे मामल पुरम है पंफोर है कांचदी पुरम है अन्ना मलाई है ठीक है और यहां पर एक अरी अरीगनार अन्ना जूलोजिकल पार्क है जहां पर कहा जाता है कि 65,000 साल पुराना एक फोसाइल मिला है डैनसौ और भी हमारे मतलब इंडिया में तो थे कम से कम डैनसौर तो थे ही ठीक है तो आपको यह बात बिल्कुल याद रखनी है कि कौन सा है अरी अरीगनार अन्ना जूलोजिकल पार्क ठीक है ओके और यहां पर उटी है वहाई हनीमोन मनाने की बहुत अच्छी जगह माने जाती ह कि अब यह भी शादी हो तो जा सकता है घूमने के लिए ठीक है तो ऊटी अच्छी जगह है बाइल डाइफ सेंचुरी में यहां पर गुंडी जो चेन नहीं में है ठीक है और कल्चर की बात करें तो कल्चर के यहां का जो वहाती फेमस डांस है वह हमारा भरत नाट्यम और क Satala Chetra Kolattam यह यहां के क्या है बहुती फेमस डांस हैं ठीक है ओके फैस्टीवल यहां पर सबसे ज़्यादा जो मनाय जाता है वह पोंगल पोंगल यहां पर काफी मनाय जाने वाला फैस्टीवल है ओकर तो यह यह तो था मारत तमिलनाड़ के बारे में जो मेन में टाटा